Renderforest.com.
Okay जी तो आज का हमारा टॉपिक होगा वैलिडेशन। तो वैलिडेशन कितने तरीकों की होती है, किस तरह से हम जो है वैलिडेशन के थ्रू नंबर ऑफ हैकर्स से बचते हैं, वैलिडेशन के यूजेजेस क्या हैं, रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस के अंदर हम रेगुलर एक्सप्रेशंस को या हमारी जो वैलिडेशन होती है उसको हम क्यों यूज करते हैं। तो सबसे पहली बात कि जब आप रेगुलर एक्सप्रेशन की बात करते हैं, ओवरऑल देखते हैं किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, किसी भी मार्कअप लैंग्वेज या किसी भी आपकी क्लाइंट साइड या सर्वर साइड, ये तीनों तरह की चीजें जो है वो आपको वैलिडेशन देती है। अगर आप बात कर रहे हैं मार्कअप लैंग्वेजेस की, तो मार्कअप लैंग्वेज आपकी जो बेस्ट मार्कअप लैंग्वेज है वो एचटीएमएल है, ये भी आपको वैलिडेशन देती है, ठीक है, ये भी वैलिडेशन प्रोवाइड करती है, ठीक हो गया। And there is another language as well, we call it as a JavaScript. अब JavaScript not a markup language, it is a programming language. ये क्या है जी? ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। लेकिन एक दूसरी चीज जो इन दोनों में कॉमन है, मार्कअप एचटीएमएल में और आप बात करते हैं जावास्क्रिप्ट की, तो इन दोनों के अंदर एक कॉमन चीज है, वो क्या है कि ये दोनों की दोनों क्लाइंट साइड लैंग्वेजेस है। क्या ये क्लाइंट साइड लैंग्वेजेस है, यानी एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट ये क्लाइंट साइड इसलिए है क्योंकि इन दोनों का कोड आपके वेब ब्राउजर के ऊपर एग्जीक्यूट होता है और इवन इनका कोड कोई भी यूजर देख सकता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि इनका कोड आपके किसी भी यूजर ने, फॉर एग्जांपल आप एक वेबसाइट बना के होस्टिंग करवा दी उसकी, अब कोई भी बंदा अगर आपकी उस वेबसाइट को देखेगा और आपकी उस वेबसाइट के अंदर अगर आपने एचटीएमएल, जावास्क्रिप्ट या कोई स्टाइल शीट अगर आपने सीएसएस वगैरह यूज की है तो आपके उनका सारा कोड आपको यहाँ पे दिखेगा। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ यहाँ तक हमारा? कॉन्सेप्ट क्लियर है इस तरह से? हाँ, जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी क्लाइंट साइड ही होती है, ठीक है। आपका क्वेश्चन है कि क्या क्लाइंट जो हमारी ऊप होती है जावास्क्रिप्ट की, क्या वो भी क्लाइंट साइड होती है? यस, आपने पढ़ा होगा कि इसके अंदर हम टेम्पलेटेड जो हमारे क्लासेस होते थे, या आपने पढ़ा होगा कि जब हम एडवांस पढ़ रहे थे जावास्क्रिप्ट का तो उसके अंदर हमने ऑब्जेक्ट्स बनाए थे। एक्चुअल में that kind of objects are also a client side. If you are going to execute a JavaScript code, आपका वो एग्जीक्यूशन के बाद भी आपके वेब ब्राउजर के ऊपर कोड दिखता है। सही है जी? तो इस तरह से इन दोनों के अंदर जो कॉमन चीज थी वो क्या थी? Both are client side.
यानी ये क्लाइंट जो है आपका, इनका ये वेब क्लाइंट कहा जाता है। वेब ब्राउजर को हम वेब क्लाइंट कहते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर? वेब ब्राउजर कह दो या वेब क्लाइंट कह दो, एक ही बात हो जाएगी। सही है जी। लेकिन HTML is a markup language and JavaScript is a programming language. ये हो गया कॉन्सेप्ट। अब इन दोनों के अंदर हमारी वैलिडेशन पॉसिबल है, हम उसको परफॉर्म कर सकते हैं। तो validation is possible in both the concepts. If you are going to work with HTML और जावास्क्रिप्ट, आप इन दोनों के अंदर हम क्या कर सकते हैं, आपकी वैलिडेशन कर सकते हैं। अब ये वैलिडेशन है क्या एक्चुअल में, समझ में तो ये आना चाहिए वैलिडेशन क्या है। तो भाई वैलिडेशन कहते हैं कि अगर मैं एज अ डेवलपर हूं, ठीक है, या आप एज अ डेवलपर हैं, आपने एक वेबसाइट बनानी है, तो उस वेबसाइट के अंदर कौन-कौन सा डेटा, किस टाइप का डेटा कहां कहां देना है, कहां कहां नहीं देना, या कौन-कौन सा डेटा यूजर दे सकता है, कौन-कौन सा डेटा यूजर नहीं दे सकता, वो डेवलपर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन-कौन सा डेटा आपके यूजर से लेना चाहता है, कौन-कौन सा डेटा उसे लेना नहीं चाहता। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब यहां पे बात यह आती है कि अगर आप अपने यूजर को रेस्ट्रिक्ट करेंगे कि वो आपकी चीजें जो आप चाहते हैं वो दे, तो आपका वो वैलिड डेटा कहलाता है, वैलिड। इसीलिए हम इसका कॉन्सेप्ट वैलिडेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी भी यूजर से कहता हूं कि वो अपना डेबिट कार्ड इंसर्ट करे तो सिर्फ डेबिट कार्ड ही इंसर्ट करे, एनआईसी कार्ड इंसर्ट करे तो सिर्फ और सिर्फ एनआईसी ही इंसर्ट करे, instead of providing a textual data and other kind of data. सही है जी। अगर मुझे डेट एंड टाइम लेना है तो डेट के फॉर्मेट में डेट दे, टाइम के हिसाब से टाइम दे। तो ये तो हो गई सिंपल वैलिडेशन, लेकिन यहीं तक कहानी खत्म नहीं होती। जैसे मैंने कहा कि वैलिडेशन के थ्रू आप हैकिंग से भी बचते हैं। अब how is this possible? Hacking का कॉन्सेप्ट कैसे आ गया भाई यहाँ पे? तो हैकिंग का कॉन्सेप्ट होता है, मैं आपको समझाता हूँ। मेजॉरिटी ऑफ जो हैकर होते हैं वो आपके वेब पेजेस को किस तरह से हैक करते हैं, या किसी भी वेबसाइट को जब हैक किया जाता है तो क्या किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको समझाऊं, आई होप आपको वैलिडेशन क्लियर हो गई है कि जो भी वैलिड डेटा आप यूजर से लेना चाहते हैं उसी को वैलिडेशन कहा जाता है। सही है। अब आपकी अगर कोई बनी बनाई एक कंप्लीट वेबसाइट है, उस कंप्लीट वेबसाइट के अंदर आपका हैकर कैसे हैक करेगा? हमें पता है, वी आर 100% नो कि हमारे पास जब भी हैकिंग होती है तो हम उसको जो है इंटरनेट के थ्रू आपकी हैकिंग की जाती है। ठीक है। अब आपके विंडोज के फायरवॉल होते हैं जो आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, ताकि आपके इस इंटरनेट से जो भी वायरस, जो भी हैकर आता है तो उसको आपने देखा, आपने देखा होगा कि आपके विंडोज के अंदर फायरवॉल होते हैं और उन फायरवॉल्स के थ्रू आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट किया जाता है। तो अगर मैं थोड़ा सा फायरवॉल की तरफ जाऊं तो वहां पे क्या होता है, फायरवॉल।
फायर इंटरनेट को कहा जाता है, फायर इंटरनेट को कहा जाता है। वॉल समझ लो इज अ समझ लो प्रोटेक्शन होती है। तो विंडोज के अंदर दिए गए फायरवॉल का मकसद क्या होता है कि आपके फायरवॉल आपके प्रोटेक्शन के लिए होते हैं ताकि आपके सिस्टम को प्रोटेक्ट किया जाए किसी हैकर से, किसी इंटरनेट से आने वाले आपके समझ लें नंबर ऑफ वायरसेस से, ताकि आपका डेटा प्रोटेक्ट रहे और आपकी जो डेटा है वो वैलिडेट रहे, यानी आपके पास ही रहे और प्रोटेक्ट रहे, राइट। इसी तरह से ये तो कॉन्सेप्ट था विंडोज तक, लेकिन इसी इंटरनेट के थ्रू आपकी ओवरऑल ग्लोब के अंदर आपकी वेबसाइट एक्सेस होती है। अब मेरा सिस्टम है, अगर वो इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होता तो मुझे कोई खदशा नहीं है कि उसमें कोई जो है बंदा आके इंटरफेयर कर सकता है। विदाउट इंटरनेट के there is a impossible hacking for any person, ठीक है। Internet is like a medium, एक रास्ता है किसी एक चीज को एक्सेस करने का। अगर वो रास्ता ही खत्म है then how the hacker will be accessible to that computer, या वो कैसे आपके सिस्टम को हैक कर सकता है। तो ये बात आ गई लोकल कंप्यूटर की। तो यही बात अगर मैं आपके वैलिडेशन की तरफ लेके जाऊं तो सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट बता देता हूं कि भाई आपकी पूरी वेबसाइट बना के आप ग्लोबली रखते हो, इवन ये आपकी एक्सेस ही इंटरनेट से होती है, तो इसमें तो हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि हमारा कोई भी बंदा उसको एक्सेस कर सकता है। अब एक्सेस कर सकता है यानी उसको कोई भी हरकत कर सकता है। अब वो हाउ इज दिस पॉसिबल? आपका एसक्यूएल इंजेक्शन लगा सकता है, आपके किसी इनपुट किसी और तरीके से कोई ऐसा कोड आपके वेबसाइट में इन करेगा जिसके बदौलत आपके वेबसाइट का सत्यानाश हो सकता है। अब फॉर एग्जांपल ये आपकी पूरी वेबसाइट है, इस वेबसाइट के अंदर जाहिर है कहीं ना कहीं से यूजर को या आप समझ लो किसको, जो आपका हैकर है वो आपके पूरी वेबसाइट के अंदर कोड अपना भेजता है, फिर उसी कोड के बदौलत आपकी वेबसाइट हैक होती है। अब फॉर एग्जांपल ये मेरी पूरी वेबसाइट है, तो इस वेबसाइट के अंदर कोड घुसाने का या कोड देने का बहुत सारा समझ लो एक स्ट्रक्चर है, या आप समझ लो कि आपके वेबसाइट के अंदर कोड, अपने कोड को ऐड करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। कैसे? मैं यूआरएल के थ्रू इस वेबसाइट के अंदर कोड पुट कर सकता हूँ। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? मैं यूआरएल के थ्रू इस वेबसाइट के अंदर अपना कोड पुट कर सकता हूँ। अब वो ऐसा कोड होगा, जाहिर है मुझे जब तक इसकी हैकिंग करनी है तो इसके कोड के अंदर जाके अपना कोड देना है और वो जाके इंटरफेयर करे। एक तरीका ये हो गया कि यूआरएल के थ्रू इसमें डेटा भेजूं। दूसरा, नंबर ऑफ इनपुट, अगर कोई इनपुट फील्ड है उसके अंदर जो डेटा आप लेना चाहते हो इंस्टीड ऑफ that data कोई बंदा कोड पुट कर दे, सपोज जावास्क्रिप्ट का कोड पुट कर देता है या कुछ और कोड पुट कर देता है, तो आपका किसी भी तरह का कोड आपके वेबसाइट में गया तो उस कोड के अंदर जो भी कोड या जो भी लैंग्वेज होगी वो आपकी जाके इंटरफेयर करेगी और आपके वेबसाइट को हैक किया जाता है। दूसरा तरीका ये है। अब अगर आप ढूंढोगे तो बहुत सारे तरीके। तीसरा तरीका फिशिंग कहलाती है। फिशिंग के थ्रू ये होता है कि आप किसी भी लिंक के थ्रू क्लिक करके अपनी चीजों को खुद ही एक्सेस दे रहे होते हैं हैकर को। ये होता है कि आपको लिंक भेजी जाए, उस पर क्लिक करें और आपका डेटा उसी लिंक के थ्रू भी लिया जा सकता है। ठीक है, लेकिन फिशिंग की बात नहीं करेंगे, मैं इनपुट की बात कर रहा हूं। तो इनपुट की बात इस तरह से होती है कि आप किसी भी यूआरएल या किसी भी इनपुट के थ्रू आपके वेबसाइट में डेटा हैकर पुट करता है। फिर डेटा नहीं होता, एक्चुअल में वो कोड होता है जो आपके वेबसाइट के साथ जाके हरकत करता है। या इनपुट्स के अंदर स्क्रिप्ट के बजाय आपकी नो एसक्यूएल की चीजें, सॉरी एसक्यूएल इंजेक्शन, एसक्यूएल इंजेक्शन की चीजें भी भेजी जाती हैं। अब एसक्यूएल इंजेक्शन क्या है ये आगे के चैप्टर्स के अंदर हम देखेंगे। एसक्यूएल इंजेक्शन एक्चुअल में कुछ चीजें होती हैं जो आपके एसक्यूएल की क्यूरी के साथ, क्योंकि क्यूरी भी तो यही वेबसाइट के अंदर होती है ना पूरी, तो आपके उस क्यूरी के साथ भी आपका हैकर खेल सकता है बाय यूजिंग एसक्यूएल इंजेक्शन अगर आपने वैलिडेशन नहीं दी। अब वैलिडेशन क्या करती है, किसी भी इनपुट किसी भी यूआरएल के थ्रू आना आने वाला डेटा उसको क्या करती है, आपकी वैलिड इंफॉर्मेशन ही लेती है, उसको वैलिडेट करती है, उसको पहले ऑथेंटिकेट करती है कि क्या वो वही डेटा है जो डेवलपर ने चाहा है। सही है जी। तो आपके पीएचपी के अंदर रेगुलर एक्सप्रेशन का एक कॉन्सेप्ट आता है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, आपके नंबर ऑफ इनपुट से वही डेटा लेते हैं जो हम चाहते हैं, जो हमारे मतलब का डेटा। सही है। अब बात आती है कि client side validation होती है तो क्या कर सकता है यूजर। तो भाई आपका वो हैकर जो है वो आपके किसी भी वेबसाइट को अगर इंस्पेक्ट एलिमेंट करेगा या आपके लिखी गई एचटीएमएल कोड के अंदर राइट क्लिक करके जाके किसी भी इनपुट को अगर वहां पे समझ लें, देखें मैं आपको सिंपल सा आइडिया देता हूं। आप लिखते हैं इनपुट टाइप टेक्स्ट और उसके अंदर लिख देते हैं रिक्वायर्ड, तो आपको वो वैल्यू जरूर देनी पड़ती है, उस इनपुट के अंदर वो वैल्यू देनी पड़ती है। लेकिन इनपुट राइट क्लिक करूंगा, इनपुट के ऊपर इंस्पेक्ट एलिमेंट करूंगा और फिर मैं रिक्वायर्ड को हटा के फिर भी एग्जीक्यूट करूंगा तो एग्जीक्यूट हो जाएगा कोड। यानी आप विदाउट रिक्वायर्ड के भी काम कर सकते हैं क्योंकि वो उसका कोड दिख रहा है, आप उसको मॉडिफाई करके चला सकते हैं। इसी तरह जावास्क्रिप्ट का कोड है, जावास्क्रिप्ट के कोड के अंदर भी आपने जो भी लिखा है वो भी आपको वेब ब्राउजर के ऊपर दिखता है, आप उसको मॉडिफाई करके आप कुछ भी रन करवा सकते हैं।
कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? तो इंस्पेक्ट एलिमेंट में जावास्क्रिप्ट का और आपके एचटीएमएल का दोनों का कोड दिखता है। इवन अगर कोई स्टाइल शीट जैसे मैंने कहा सीएसएस है तो उसका भी कोड दिखता है, राइट? तो आपकी इनकी जो दी गई कोडिंग है उसके अंदर मॉडिफिकेशंस करके इवन अपना कोड भी देके आप कुछ भी करवा सकते हैं। तो होता क्या है, अब हमारे पास ज्यादातर आपके जो बंदे हैं वो कह रहे होते हैं कि भाई एक काम करो, वैलिडेशन यूज कर लो, जावास्क्रिप्ट के अंदर वो थोड़ी फास्ट होती है, बेशक फास्ट होती है, we know we know that, right? But if you are going to work with any kind of server side language, जो आपकी कोई भी लैंग्वेज हो सकती है, suppose I am going to mention some server side languages languages names, तो अगर मैं पीएचपी की बात करूं, जेएसपी की बात करूं या आपकी एएसपी की बात करूं, ASP.NET हो गया, जावा सर्वर पेजेस हो गए, या आपकी हाइपरटेक्स्ट प्री प्रोसेसर जो हमारी पीएचपी है उसकी बात हो जाएगी, हो जाएगी। तो आपके ये जो है वो सर्वर साइड लैंग्वेजेस हैं, इनके अंदर भी वैलिडेशन देना 100% लाजमी है। अगर आप यहाँ पे नहीं देते इट्स ओके, कोई मसला नहीं है। आपकी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ाती है कौन? आपके एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट की दी गई वैलिडेशन। आपके वेबसाइट के स्पीड को कौन बचाती है, बढ़ाती है? आपके ये जो आपने यूज की है ना कौन कौन सी लैंग्वेजेस, आपकी एचटीएमएल और अगर जावास्क्रिप्ट के अंदर आपने वैलिडेशन की है तो it will execute your website faster and faster. ठीक है, ये एक फायदा है भाई। एडवांटेज क्या है कि आपके पास एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट के अंदर की गई वैलिडेशन, क्योंकि एचटीएमएल के अंदर भी एक पैटर्न की प्रॉपर्टी आ चुकी है जिसके थ्रू आप पैटर्न्स बता सकते हैं अपने। जैसे जावास्क्रिप्ट के अंदर पैटर्न बताए जाते हैं ना, उस बहुत सारी आपकी जेक्वेरी की ऑनलाइन वेबसाइट्स भी मिलेंगी, आपकी जावास्क्रिप्ट की मिलेंगी, जहां पे पैटर्न बना के आप पुट कर सकते हैं। एनआईसी का पैटर्न, पासवर्ड का पैटर्न, ईमेल का पैटर्न, ठीक है, यूआरएल का पैटर्न कि इस इनपुट के अंदर सिर्फ यूआरएल ही देनी है, इस इनपुट के अंदर सिर्फ एनआईसी देना है, इस स्ट्रिंग के अंदर स्ट्रॉन्ग पासवर्ड देना है। तो सारी वैलिडेशन की चीजें आपको ऑनलाइन भी नंबर वेबसाइट्स के ऊपर मिल सकती हैं। आप जेएस वेबसाइट पैटर्न मैचिंग करोगे या जावास्क्रिप्ट पैटर्न एंड जावास्क्रिप्ट अगर सर्च करोगे तो बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएंगी, राइट। नाउ भाई एडवांटेज ये है कि आपकी यहाँ पे जो आपकी क्या होती है, वेबसाइट फास्टर हो जाती है, ठीक है, faster execution of your site, ठीक है जी, ये हो जाता है। क्यों, वजह क्या है? क्योंकि ये पूरा कोड वेब ब्राउजर के ऊपर ही एग्जीक्यूट होता है, सर्वर के पास नहीं जाता। अब सर्वर फॉर एग्जांपल अगर यहां है, अगर मैं बात करूं, अगर पीएचपी के अंदर वेबसाइट बनी हुई है तो किसी न किसी वेब वेब सर्वर के ऊपर आपके पास क्या इंस्टॉल होगा, किसी भी वेब सर्वर के ऊपर आपके पास इंस्टॉल होगा अपाची हो गया, या आपके सपोज अगर मैं बात कर रहा हूं वेब सर्वर की, तो वेब सर्वर हमारे पास हमारे कंप्यूटर की तरह ये कंप्यूटर होता है जिसकी स्पीड और ये सारी चीजें हाई होती है, सही है।
प्रॉपर है।
यानी अब मैं जो बात कर रहा हूँ वेब सर्वर की बात कर रहा हूँ, वो मेन फ्रेम समझ लो उसको कंसीडर किया जाता है। मेन फ्रेम जो हमारे कंप्यूटर होते हैं उनको वेब सर्वर बनाया जाता है। ठीक है जी? अकॉर्डिंग टू माय रिसर्च जो मैंने कुछ चीजें पढ़ी है उनमें मुझे ये मिला। ठीक है, लेकिन होता हमारे कंप्यूटर के जैसा ही कंप्यूटर है। आपने जिसे पढ़ा होगा, अगर मुझे पीएचपी को चलाना है तो मुझे जैम्प इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर अपाची होता है। अपाची एक सर्वर है, जैम्प पूरा पैकेज है सॉफ्टवेयर का। सही है जी? तो अपाची आपके पीएचपी के कोड को रन करता है। किस पे? आपके कंप्यूटर के ऊपर। और आपके कंप्यूटर को हम लोकल होस्ट के थ्रू चलाते हैं, यानी लोकल सर्वर करके चलाते हैं। सही है जी? अब ये वेब सर्वर हो गया क्योंकि इंटरनेट से कनेक्टेड होता है और हमारी वेबसाइट यहीं पे पड़ी होती है, हम उसको कहीं से भी एक्सेस कर रहे होते हैं। Now it's time to say that कि भाई अगर आपका पीएचपी का कोड है या आपकी जावास्क्रिप्ट का कोड है या आपका जो भी कोड है, तो मैं इसको सर्वर कंसीडर कर रहा हूं। आप अपाची नाम डाल सकते हैं इसका, अपाची हो गया क्योंकि यहाँ पे अपाची इंस्टॉल होगा। नाउ अब बात की जाती है कि अगर आपका समझ लें वैलिडेशन की गई है जावास्क्रिप्ट और एचटीएमएल में, तो यही एग्जीक्यूट हो जाएगी और आपका इंटरनेट को यूज करके आपका ये पूरा का पूरा काम वापस कहां नहीं जाएगा, सर्वर के पास नहीं जाएगा। यानी मेरा कहने का मकसद सिंपल है कि जब आपने जावास्क्रिप्ट और एचटीएमएल के अंदर कोड किया है कि इनपुट के अंदर कौन-कौन सी डेटा आनी चाहिए, कौन-कौन सी नहीं आनी चाहिए, तो वो कोड वेब ब्राउजर के ऊपर ही एग्जीक्यूट होगा, बजाय इंटरनेट के थ्रू जाए किसी सर्वर के ऊपर और वहां से एग्जीक्यूट होके फिर रिस्पॉन्स आए। और अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन स्लो है तो जाहिर है आपका वो समझ लें आपने 15 फील्ड्स इनपुट के अंदर लिखी, आपने बटन, बटन क्लिक किया, फिर इंटरनेट पे वो फॉर्म जाए, फिर सर्वर वहां से बताए कि आपने डेटा गलत दिया है, तो इसमें टाइम लगता है। ठीक है जी। लेकिन अगर आपने जावास्क्रिप्ट के थ्रू वैलिडेशन की, एचटीएमएल के थ्रू की, तो वो हमारी वेबसाइट फास्टर हो जाती है, क्योंकि वो सर्वर पे इंटरनेट के थ्रू आपकी जो है वो कोडिंग जाती नहीं है, वहां से एग्जीक्यूट होके नहीं आती। यहां तक तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। नाउ अब बात ये आती है कि अगर आप बात कर रहे हैं कि भाई हमारे पास ठीक है, हमारे पास क्या हो रहा है, अगर आपने validation php के थ्रू भी दी है, यानी इसको server side validation कहा जाता है। इन पूरे कॉन्सेप्ट्स को client side validation कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Client side validation, जो आप एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट के थ्रू देते हैं। उसके बाद हमारे पास जो पीएचपी है वो एक्चुअल में हमारे पास एक सर्वर साइड लैंग्वेज है, तो आपकी ये server side validation प्रोवाइड करती है। ठीक है जी। तो ये हमारी वैलिडेशन जो प्रोवाइड करेगी वो होगी सर्वर साइड। अब server side validation हमारी थोड़ी क्या होती है, स्लोअर होती है, स्लोअर than client side validation. तो आप अगर कंपेयर करेंगे इन दोनों को तो आपकी जो सर्वर साइड वैलिडेशन है it is slower than a client side validation but अगर आप बात करेंगे किसकी? सिक्योरिटी की तो आपका सर्वर साइड वैलिडेशन देना लाजमी है। तो अगर आप एज अ डेवलपर हैं, आप जब अपनी वेबसाइट बना रहे हैं तो काइंडली कोशिश किया करें कि आप तीनों या दोनों तरह की वैलिडेशन ज़रूर यूज़ किया करें। सही है? HTML use कर ली, जावास्क्रिप्ट कर ली, और आप सर्वर साइड जो भी यूज़ करें, ASP use करें, JavaScript sorry Java server pages use कर रहे हैं या PHP use कर रहे हैं, या आपकी और भी जो भी सर्वर साइड लैंग्वेजेस हैं जिनको आप यूज़ कर रहे हैं, तो आप उन तरह की लैंग्वेजेस में वैलिडेशन ज़रूर दिया करें। ठीक है? इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर आप वैलिडेशन देते हैं सर्वर साइड, तो सर्वर साइड वैलिडेशन के थ्रू आपकी सिक्योरिटी मेंटेन रहती है। क्यों देखें, अगर आपका हैकर जावास्क्रिप्ट को मॉडिफाई, क्योंकि वेब ब्राउज़र से जावास्क्रिप्ट बंद भी तो होती है, अगर जावास्क्रिप्ट बंद कर दी और आपके HTML की वैलिडेशन है उसको तो वो खुद भी मॉडिफाई कर सकता है, जावास्क्रिप्ट के कोड को मॉडिफाई कर सकता है। ठीक है, तो बहुत सारे यहाँ पे आपके जो है वो क्या है, हमारे नुकसान है अगर आपके क्लाइंट साइड वैलिडेशन आपने दी है और सर्वर साइड नहीं दी, तो अपने माइंड में रखें कि आपको सर्वर साइड वैलिडेशन ज़रूर देनी है, क्योंकि बहुत सारे वेब ब्राउज़र जो है वो आपके मॉडर्न तो सपोर्ट करते हैं जावास्क्रिप्ट के वर्जन्स को, लेकिन आपके जो डिफरेंट तरह के ओल्ड वेब ब्राउज़र है वो तो जावास्क्रिप्ट को सपोर्ट भी नहीं करते। तो अगर कोई वेब ब्राउज़र जावास्क्रिप्ट को सपोर्ट नहीं करता, या उसके अंदर आपने या यूज़र ने या हैकर ने आपकी वैलिडेशन सॉरी जावास्क्रिप्ट को क्या किया हुआ है, डिसेबल किया हुआ है, ब्लॉक किया हुआ है। अब आपकी अगर ब्लॉक कर ली जावास्क्रिप्ट तो आपका कोड चलेगा ही नहीं जावास्क्रिप्ट का। अब कोड नहीं चला यानी वैलिडेशन को वो क्रॉस करके चला गया और अपना जो भी कोड देगा ऑटोमेटिक वो आपकी वेबसाइट में चला जाएगा और आपके उसके कोड में जो भी आप उसने भंड किए हैं वो आपके वेबसाइट के साथ कुछ भी हरकत कर सकता है, राइट। तो कोशिश करके आप तीनों तरह के वैलिडेशन दें, क्योंकि HTML में वैलिडेशन देना बिल्कुल इजी है, वही पैटर्न भी दे सकते हो, रिक्वायर हो गया, रीड ओनली हो गया, उसके अलावा आपके जो भी वैलिडेशन के कॉन्सेप्ट आते हैं आप सबके सब यूज करें, but you must use a server side validation. सही है, ये एक समझ लें कि थर्ड पार्टी होगी, ये चेक करती रहेंगी। अगर कोई समझ लें नॉर्मल यूजर है तो उसके लिए फास्टर एक्सेस होगी, अगर कोई बंदा एज अ हैकर आता है तो उसको आपकी सर्वर साइड वैलिडेशन, क्योंकि देखें सर्वर साइड लैंग्वेज का कोड वेब ब्राउज़र पे नहीं दिखता, वो सर्वर पे ही रन होता है। ठीक है, तो आपको क्या यूज करना है, आपको सर्वर साइड वैलिडेशन ही यूज करनी है instead of using a client side validation. या आप तीनों तरह दोनों तरह की यूज कर लें, आपकी क्लाइंट साइड और सर्वर साइड, ये हो सकता है। अब बहुत सारे बंदे कह रहे होते हैं कि क्या सर हम डेटाबेस साइड भी वैलिडेशन लगा सकते हैं? तो जी आप वहाँ पे भी वैलिडेशन लगा सकते हैं, लेकिन वो वैलिडेशन इतनी नहीं है कि आप जैसे क्लाइंट साइड और सर्वर साइड लैंग्वेजेस पे देते हैं। ठीक है, जैसे आपकी वहाँ पे वैलिडेशन ये होती है कि किसी भी समझ लें के कॉलम के अंदर डुप्लीकेट वैल्यू नहीं आएगी, जैसे आप समझ लें कि यूनिक की लगा देते हैं, प्राइमरी की लगा देते हैं, फॉरेन की लगा देते हैं या कंपोजिट की लगा देते हैं, तो आपकी वहां पे भी वैलिडेशन होती है, ठीक है। लेकिन आपकी उस वैलिडेशन का मकसद फिर बाकी एरर आते हैं जो यूजर को समझ में नहीं आते। You have to elaborate that kind of errors with your you can say informative way. अच्छे वे में आपको क्या करना पड़ेगा, उन एरर का कोई ना कोई रेस्पॉन्स करवाना पड़ेगा, या तो क्लाइंट साइड से या तो सर्वर साइड से, सही है। तो आप तीनों तरह के वैलिडेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। ये था, ठीक है, तो ये था हमारे पास आज का लेक्चर के वैलिडेशन क्या होती है, वैलिडेशन कैसे आपको हैकिंग से, एसक्यूएल इंजेक्शन से आपकी कौन सी वैलिडेशन लाजमी है। तो I hope आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। उम्मीद है कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।
Renderforest.com.